Welcome to back my channel guys, स्वागत है आप लोग का आज के एक और फ्रेश वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे दोस्तों कि अगर आप Play Store से कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हैं तो यहाँ पे अवेलेबल मोड डिवाइस का ऑप्शन दिख रहा है या फिर इस टाइप के प्रॉब्लम देखने के मिल रहे हैं, तो इसको आप कैसे सही कर सकते हैं। मैं आपको एक दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कोई एप्लीकेशन डाउनलोड पे लगाता हूँ और वैसे यहाँ पे देख सकते हो अवेलेबल मोड डिवाइस का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। ये है क्या और इसको हम कैसे हटा सकते हैं ये भी हम बताएंगे। देखिए दोस्तों, अगर आपका ये जीमेल आईडी, जो जीमेल आईडी से आप अपने फ़ोन में लॉगिन किए होंगे वो आपके दूसरे फ़ोन में भी लॉगिन होगा, ओके, और वही फ़ोन का यहाँ पे नाम शो करता है, मतलब कि आप एक साथ दोनों फ़ोन में एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, यहीं से कंट्रोल कर सकते हो। बट ये हटाना चाहते हो तो आप हटा कैसे सकते हो ये भी मैं बताऊंगा। देखिए हटाने के लिए ईजिली आपको यहाँ पे होम पेज पे आना है एंड आपको ये देखो आपका ऊपर में एक आइकन दिखेगा होम पेज, आपका प्रोफाइल, ईजिली इस पर क्लिक कीजिए एंड आपको यहाँ पे गूगल अकाउंट पे क्लिक करना है, ओके। आपको ये गूगल अकाउंट का ऑप्शन ऊपर में ही दिख जाता है आपके नाम के नीचे में, तो सिंपल सा आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। जैसे आप यहाँ पे गूगल अकाउंट पे क्लिक करेंगे गाइस, उसके बाद आपका यहाँ पे कुछ टाइम वेट करने के बाद इस टाइप से लोडिंग होते हैं, आपको यहाँ पे आ जाना है गूगल अकाउंट पे। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको होम पेज पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन और यहाँ पे आपको एक सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखता है, सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे थोड़ा सा ऑफ कीजिएगा, स्क्रॉल ऑफ, और आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे योर डिवाइस, ओके। आपको सिंपल सा योर डिवाइस पे क्लिक करना है और आपके जो जो फ़ोन में लॉगिन होंगे वो सारे यहाँ पे शो करते हैं। अब जिस फ़ोन से आप हटाना चाहते हो, लॉग आउट करना चाहते हो, उस पर हटाने के लिए जो आपका नाम शो कर रहा था अवेलेबल डिवाइस में Play Store पे, उस पर क्लिक कीजिए। मान के चलिए मुझे मोटोरोला शो कर रहा था तो मैं सिंपल सा इस पर क्लिक करता हूँ। ये जो देख रहे हो मोटोरोला का ऑप्शन मुझे दिख रहा है। आपका दूसरा फ़ोन हो सकता है तो वो नाम शो करेगा, जो भी है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो सिंपल सा मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ एंड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से लोड होता है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉग आउट का, साइन आउट का, ओके। आप यहाँ से साइन आउट कर दीजिए जो कि आपका सिक्योर रहेगा। एंड आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा किस टाइप से क्या कर सकते हैं। ये सब कर लेने के बाद आपका Play Store में अवेलेबल डिवाइस नहीं आएगा। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। कमेंट।